हुल फ्रेंट्स वेलकम टू टू दा स्टड़ी भारत, स्टड़ी भारत मापका स्वागत है तो फ्रेंट्स आज हम करेंगे यूजी सिनेट पेपर वन रिवीजन सीरीज का मौक टैस नमबर चार तो फ्रेंट्स इसमें ये टॉफ 50 MCUs करेंगे सबसे पहली बात फ्रेंट्स यह है कि जो हम आपको मौक टैस करा रहे हैं इसी में से ही पेपर निकलने आप चाहें हमारा मौक टैस देखिए एक्जाम की कॉश्षन मैच करें इसी में से ही कॉश्षन आ रहे हैं अगर आपको Paper One के त्यारी करने तो यह mock test करिए तो friends अगर आपको Paper One की त्यारी करने के लिए mock test चाहिए MCQs चाहिए तो आपको हम 1200-1500 MSQs देंगे आपको हम study kit देंगे जिसमें UGC NET के unit wise volume wise 7 mock test है तो इसकी cost है 200 पीस तो आपको mock test हम करवा रहे हैं आपको यह भी वीच में include मिलेगा तो आप ले सकते हैं तो अगर आपको दोनों medium चाहिए इसकी cost है 300 पीस आपको हमें contact करना है WhatsApp करना है इस नमबर के उपर बाकी की सारी जानकरी आपको यह आपर दे दे जाएगी अगर आपको बिल्कुल फ्री में करना है तो आप मारी वीडियो देखिए यह बिल्कुल फ्री में है वीडियो चल लगा है तो like और share करना मत भूलिए तो चलेए शुरू करते आज का वीडियो तो फ्रेंट से लिए शुरू करते हैं mock test number 4 paper 1 का तो फ्रेंट देखे the proper cause of अध्यासा according to samkara या जो samkara के अनुसार अध्यास का उचित कारण क्या है ठीक है अध्यास का या अध्यासा को उचित कारण क्या है ठीक है आपको नची आंसर भी दे इस कार्शात में तो देखे इसका अविद्या माया वहवार या all of these तो राइट असर है D, all of these, यानिकि समकारा के अनसार क्या है, जो अध्यासा है, ठीक है, उसमें ही सारी चीजे आती है, ठीक है, on which list is education in Indian constitution, यानिकि जो education है, वो कौन सी list में, दिखें, फरेंट से हमारी तीन लिस्ट होती है, भारतिय समिंधान में, Indian constitution में, three list है, तीन list है, जो schedule seven में दर्ज है, इनकी अनसुची साथ में दर्ज है, जो है, union list, ठीक है, state list और concurrent list, अब देखें यहाँ पर central list, Union list, central list अमलब है, कि जिसके उपर सिरफ central government कानुन बनाती है, state list, जो option number c, जिसके उपर सिरफ state government कानुन बनाती है, लौ बना सकती है, Concurrent का मलग होता है कि जिसके उपर State और Central ठीक है Central और State दोनों ही कानून बना सकते है तो बताएए कि जो Education है ठीक है वो कौन से ही लिस्ट में है तो औरा यह टांसर है Option B Concurrent List ठीक है जो Education है वो Concurrent List में है तो पेदा ही State List में था अब इसको हटा के Concurrent List में कर दियागा यान कि अगर Education का सम्मन्द में Education के बारे में कोई Changes करने है तो वो State Government और Central Government दोनों कर सकती है अभी देखे कि जैसे यो UGC है जो University Grant Commission है वो Central के अंदर है Central Government के अंदर है तो देखे अगर उसने Slaves Change किया है पूरे देश में Slaves Change हो गया ना यान कि इसके उपर कानून बनने का अधिकार जो है वो के अंदर को भी है और सो फ्रेंस नेक्स्ट कोचन है Information क्या है सूचना क्या है Raw Data, Raw Knowledge, Input Data, Organized Data देखे जो सूचना है, जो Information है वो होती क्या है वो होती है Option Number D यान कि Organized Data हमारे पास जो Information है वो Organized Data होती है एक ऐसा डाड़ा जो विवस्तित रूप से हमारे पास होता है ठीक है फ्रेंस तो next हम बात करेंगे Computer Assisted Instruction यान कि जो Computer Assisted जो Instruction है वो किसके उपर Based है जो Computer से हमें जो Instruction मिलती है किसके उपर Based है जो Classical Conditioning, Operant Conditioning तो Volum Conditioning या Respondent Conditioning तो Right Answer Option B Operant Conditioning तो next Question है Question Number 5 Who Provides Us The Internet यान कि हमें Internet जो है कौन प्रवाइड कराता है तो TCP, ISP, FTP या HTTP Friends आप एक बार याद रखे कि जो Elimination method अपनाई है तो आपका Question असान हो जाएगा FTP क्या है File Sharing करने के लिए HTTP HTTP क्या है जब हम NetPay Surf करते है यानकि जब हम NetPay चीज को कोजते है यानकि यह COD option नहीं हो सकते तो बचा TCP और ISP तो इन दोने में से Option ढूंड़िए आप तो उसका Right Answer है Option Number B यानकि ISP ISP की Full Form है Internet Service Provider यानकि ISP तीक है तो राज्य की विधान सबा जो है उसमें Popular House कौन सा है ठीक है Legislative Assembly Legislative Council Legislative सबा या जिला कॉंसल तो Right Answer है Option Number A Legislative Assembly ठीक है Friends किसी भी ही राज्य है जैसे हमारे देश में है लोग सबा, राज्य सबा है न Parliament के अंदर अब देखे लोकल लेवल पे स्टेट लेवल पे हम Parliament तो कह नहीं सकते वहाँ पे क्या होता है वहाँ पे होता है State Legislature जैसे देश में पार्लामेंट का काम है वैसा ही राज्यों में काम होता है State Legislature का तो जैसे देश में लोग सबा है राज्य सबा है तो हम state में उसका नाम change कर देते हैं उनका नाम होता है legislative assembly or council तो हर एक राजे में council तो है नहीं है सिर्फ हमारे साथ राजे में भारत के जो 29 राजे हैं वहाँ पे क्या है साथ राजे में 7th state में ही assembly or council दोनों है तो जो 22 राजे बचते हैं तो नाम पे अकेली assembly है तो पॉपलर हाउस कौन सा हुआ है legislative assembly तो next question है इन में से क्या एक चीज गलत है अब देखें इतने बड़े हैं मैं आपके सामने option पढ़ोंगा नहीं कि lecture हो जाए का लंबा तो आपको सीदिस कांसर बिदा ज़िता हूँ कि क्या गलत है option number C येन की the governor is the real head of the state administration देखें होता क्या है कि जैसे जो governor है किसी राज्य का होता है head पर वो real head नहीं है real head कोन होता है चीज मिनिस्टर जैसे हमारा जो इंडिया है जो मारा भारत है वहाँ पे real head कोन है हमारा prime minister ठीक है तो nominal head कोन है वो है real head तो है हमारे जो prime minister होते है ठीक है तो जो वैसे किन के नाम पे काम होता है सारा राश्टरपती के नाम पे ये प्रेस्टन के नाम पे सेम वैसे ही जो state है वहाँ पे क्या है कि जो real head है वो है चीज मिनिस्टर तो बाकी सारे काम किसके नाम पे होते हैं वो होते हैं गुवर्णर के नाम पर अब देखें यहां पे लिखा है कि रियल है रियल है तो तो यह गलत है यहां पे ठीक है The maximum speed of modem is देखें modem की maximum speed क्या है modem क्या है आप ने गर internet गाया हुआ है घर पे ठीक है तो जिसके ओपर internet लगता है जो box होता है वो होता है modem इसकी maximum speed कितनी होती है तो राइट आंसर है ठीक है 22, sorry 32, 56, 64, 128 kbps तो राइट आंसर ऑप्शन नमर भी 56 kbps यहनकी kilobyte per second ठीक है kbps की full film होती है kilobyte per second ठीक है next which protocol is used for browsing website अब देखे website के लिए website के लिए क्या है कि कौन सा protocol use होता है ठीक है friends यहीं कि browsing website के लिए हम कौन सा protocol जो है इस्तमाल करते है TCP, HTTP, FTP यह TFTP तो राइट आसर है option number B HTTP ठीक है जब आप को यह website open करते हो www से पहले HTTP लगा होता है तो यह क्या है यह है protocol ठीक है protocol का meaning होता है set of rules ठीक है friends next है which is the part of IP ठीक है IP का part क्या है यहनकी IP का इन में से part क्या है ठीक है internet protocol का part क्या है निटाइट, समिटाइट, hosted या all of these तो राइट आसर होप्शन बढ़ी all of these ठीक है यह IP का यहनकी ठीक है इसका part है ठीक है internet protocol ठीक है the subnet mask ठीक है 25.255.0 ब्लोंस टू अब देखे किसे related है option number B class B से ठीक है subnet marks ठीक है जैसे हमारा जो net है उसका subnet का यह type है ठीक है तो यह थोड़ा से tricky question है who provide us the internet ठीक है फिर से question रपीट हो गया भई ठीक है राइट answer option number B ISP internet service provider how many language have been recognized by the constitution ठीक है हमारे भारते समिधान में कितनी भाषाएं है तो राइट answer option number C 22 भाषाएं है ठीक है जो हमारी 22 भाषाएं है यह कौन से schedule में दर्ज है constitution के यह हमारे Indian constitution के आठवे यानकी एर्थ schedule में दर्ज है 22 भाषाएं ठीक है आपके लिए एक question है कि जो हमारी 22 भाषाएं है जो हमारी 22 language है उन में से कौन सी language जो है वो इसमें दर्ज नहीं है ठीक है आपको यह बताना है comment box में लिखके जो हमारी 22 भाषाएं है वो कौन सी ऐसी language है जो इन 22 भाषाओं में दर्ज नहीं है ठीक है Generally in federal type of universities the organizational pattern of course ठीक है friends अब देखे caution क्या बनता है यह आपे caution ही कह रहा है कि आमतर पर संखेश परकार के जो विद्याले है जो federal type के जो उनिवस्टी है वहाँ पे जो syllabus है ठीक है उसका pattern होता क्या है देखे आपके सामने चार option है तो उसका राइटना सा option number A post graduate courses in university campus and graduate course in consistent college यान कि विशेव विद्याले परिसर में जो graduate जो courses होते है और जो दूसरे college है उनमें क्या है सेम जो है वो syllabus पाया जाता है ठीक है यान कि जो post graduate college है जो post graduate courses है उनिवस्टी में होते है जो graduate जो course होते है वो कहां पे होते है college में ठीक है यान कि federal type के अगर हम उनिवस्टी के बात करें तो अगर आपको वहां पे post graduate करना है तो आपको university जाना पड़ेगा अगर आपको graduate करना है तो आपको college जाना पड़ेगा ठीक है So next question है Which of the following is not related to Indian education commission recommendation इन में से क्या Indian education commission जो भारत की शिक्षा नहीं ती जो भारती शिक्षा आयोग है 9064 से 66 यान की 64 से 7 तर इन में से क्या उसे related नहीं है तो आपके सामने option लखे है आप इसका देखिए तो इसका right answer है Option number D Role of Registrar ये इसे related नहीं है Submudge hydrophytes have commonly dissected leaves for option यान की जो जल मगर hydrophytes है में आमतर पर विगल के लिए विचेदित होते है सबमज hydrophytes ठीक है ठीक है आपके सामने option 4 है option 4 है इसका right answer option number C Reducing effect of water current ठीक है यनकी जो जल जो पानी की जारा बहर ये जो जो पानी जो बहरा है उसका ही परभाव कम कर देता है ठीक है X-ray films are source of which of the falling gas X-ray जो फिल्म है किसे रिलेटेड है SO2, CO2, NO2, SO3 तो right answer is option number C NO2 ठीक है the maximum size of fly ash यनकी जो हवा में जो fly ash यनके स्वाह ठीक है जो उड़ती है ठीक है जो राक उड़ती है उसका size क्या है maximum size क्या है option number C ठीक है 1000 nanometer इसे nanometer बोला जाता है ठीक है friends next है hauling and hooting by the audience during a public speech is an example of ठीक है यनि कि एक सारविजिक भाषन के दोरान दर्श को दोरा hauling and hooting इसका एक उधारन है ठीक है होता क्या है कि जब एक भाषन होता है किसी जगा के उपर वहाँ पर क्या है कि जो दर्शक है वो hooting करता है वहाँ पर क्या है अगर वहाँ पर कोई अपना प्रोग्राम करने ना आये तो लोग hooting करने ले रहते है ना जैसे हैना तो क्या है जैसे आप कोई फिल्म देख रहे हो अगर कोई scene बोरिंग लगए फेटर में है ना Cinema Hall में तो वहाँ पर हूटिंग कर ले रहते हैं ना वह तो क्या है वह नेक्टी फीडबेक है ठीक है फ्रेंज एक प्रडूज को प्रडूज करते हैं तो क्या है वह है डी इंकोडिंग है यह कि हम मैसिज को बना रहे हैं अब देखें पाई चार्ट का कॉशन है ठीक है आप इसको पाईट को पॉस्ट करके पढ़िए या इसको स्क्रीन शोड लेके पढ़िए तो आपको एक्जाम में इस अब झेकर काम आएगा थिक तो देखें आपको सीधी आपको में इसका प्रबदा लूशन लुशन बनाऔस पढक है तो आपको इसका सुलूशन बनाओं सब्राइं यह तो पीए कैसे है तो आप इसको देखिए इसको बेखिए आपकर relent निकाल के देखिए आपको मैं फिर से percentage का question है percentage average ratio ठीक है अगर आपको डिय करना है तो आपको यह आना ही चाहिए ठीक है यह option बड़ी इसका right answer है यहनकी 2.5 देखें कैसे आए मैंने यहाँ पर निकाला हुगा है ठीक है 23 का answer है option number A तो यहाँ पर मैंने इसका answer निगाल का आप चाहिए इसका screenshot लिजिए चाहि है इसका भी यहाँ पर दे रखा है मैंने ठीक है solution दीक है next question है which of the falling is not an advantage of written communication over oral communication यानि कि इसमें से क्या निमलिक में से कौन मौकिक पर लिके संचार का लाब नहीं है यानि कि इसमें क्या है कि अगर जो जो देखें जो हम हम पहली बात तो क्या है कि हम बोल के जो communication करते है वो उसे कहते है mocking यानि कि oral communication उसके ओपर अगर हम ठीक है कोई written communication करते हैं तो उसे हमें क्या फाइदा नहीं होता ठीक है तो right answer option पर C accessible to the illiterate यानि कि अनपड के लिए सुलब है अब देखें उसे क्या है कि जो अनपड व्यक्ति है वो क्या है वो बोल सकता है पर वो लिख नहीं स सकता है तो oral communication क्या है उनके लिए best है who coined the term kind sick ठीक है यह term किसने दी है कांसी की ठीक है तो इसका right answer option पर डी रे बर्ड विस्टेंट ठीक है रे वर्ड विस्टेंट नेक्स्ट है वर्ट इस हैप्टिक्स हैप्टिक्स क्या है ठीक है सब्सक्राइब अफ़ आई बहेविर स्टडी ऑफ टचिंग यह स्टडी ऑप बॉड़ी मुमेंट प्राइब असरा option पर सी study of a यह की grandfather देखे आपको मैंने यहां पर इसको option दे रखे हैं आप इसको आपकी duty बनती है कि आप इसको pause करिए statement पढ़िए आप उसको कुछ से करिए ठीक है क्योंकि अगर मैं यह करवाने जाओं वीडियो दो खंटे से उपर चला जाएगा इसलिए आपको मैं जल्दी कि ताकि कम से कम समय में आपकी अच्छी त्यारी हो जाए ठीक है विचे दा सन इन लोग ओफ जैट्स ग्रैंड मदर ठीक है तो राइट आंसर ऑप्शन नमबर डी ठीक है एक्स अब देखे नेक्स्ट आगा हमारा रीडिंग कॉमपरिहेंशन यह 31 से 35 है यहां पे आप 33 का आपर डी 34 का आपर सी और 35 का आंसर है आप्शन नमबर बी ठीक है फ्रेंज तो यह थे आपके रेडिंग कॉमपरिहेंशन के वीडियो पॉस्ट करके उसके बाद उसको ढूंड़ लिए तो आपका यह आंसर से मैस करेगे ठीक है नेक्स्ट आगी यह कौशन है नंबर सि जा रहा है एक्जाम में पूछा जा रहा है कॉश्चन तो तो आपका यहां से निकल जाएगा ठीक है फ्रेंट्स अल्टरेट पैटरन से आप इसको अच्छी तरह से कर सकते हैं ठीक है को चलिए नेक्स करते हम हैं यह से रिटेड है यह कोडिंट नर्ट कशंच नंबर सी का राइट आंसर सुलैशन आपके यहां पे स्काइश का स्लीशन आप ले सकते हैं ठीक है नेक्स देशो हों घाइज और पूछाए कि तर प्रपोशन ऑफ और उन मिल्क अंड वाटर इस थर will be there in 100 kg milk mixture अगर यहां पर 100 देखे यहां पर क्या है कि जो 13 into 7 30 ratio 7 क्या है यहां पर milk and water का mixture है अगर 100 kg milk हो यहां कि 100 kg दूद का mixture हो ठीक है तो उन में से milk कितना होगा ठीक है तो इसका right answer है option number D यहां कि 65 kg के है दूद होगा 35 के पानी होगा ठीक है यहां पर एक question है percentage का यह percentage का question अलग से भी पूछे जा रहे है और साथ में आपको data interpretation में भी पूछे जा रहे है मैं तेज़ इसलिए बोल रहा हूँ कि ता कि आपको अच्छे से समझे हैं आए और वीडियो छोटा बने ठीक है इसलिए आपको एक आपको paper भी देना है तो आप मेरी वीडियो को थोड़ी देखते रहोगे बार-बार है ना तो वीडियो छोटी है आप इसको अच्छे से करोगे तो आपका असानी से हो जाएगा तो आप option number 6 का right answer है यहां पर solution दे रखा है solution आप देखिए screenshot लीजिए कुद करके देखिए solution से match करिए कि आपका भी answer आ रहा है ठीक है नहीं आ रहा है तो आपका question फिर वह गलत है पिर आपको फिर से ट्राइब करिए देखिए next question फिर से यहां पर percentage का यहां पर यह profit and loss का question है ठीक है तो next question फिर से यह time and distance का question है ठीक है कि यहां फिर से CI SI का question है तो friends एक बाद आप जखीन मानके चलिए कि जो आपको मैं question बता रहा हूं ऐसी ही टाइब को question paper में आ रहे हैं यहां कि आपके लिए hundred cents जो है बहुत ही ज्यादा मत्वरन है यह mock test ठीक है नेक्स वोर्शन है वर्ट इस proxy mix ठीक है प्रॉक्सिमेस इसमें से क्या है study of space in communication study of body movement प्रॉक्सिमेस इसमें से क्या है ठीक है तो इसका right answer option number a study of space in communication ठीक है यह क्या है proxy mix dash is important when a teacher communicates with his her student इन में से क्या एक चीज़ जरूरी है important है होती है जब teacher communicate करता है student के साथ ठीक है sympathy empathy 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 एंटीपैथी एंटीपैथी ठीक है राइट असर और इंपैथी प्रेंसे आप दिखे sympathy और empathy का तकरीबर एक ही मतला हम जानुब होती हमदर्थी ठीक है तो अगर teacher communicate कर रहा है स्टूड़न के साथ चाहे वो लड़का है चली लड़की है तो से क्या है सहानूभ होती हमदरदी होन चाहिए उसके साथ टीक है तो होता है कि क्लास्रूम जो क्म्मकिशन है वो स्ट्ट्रेट्ट अंटर्ड होता है। इका इंको पढ़ने का मन नहीं नहीं होता है, अगर उनको चीज मुश्किल लगती है अन्हों आसान करके बता एक घटक है एक कॉंपोनेंट है नेस्ट है नेस्ट है दा कॉंजिकेंट ऑफ कम्मिकेशन इसकॉंट ठीक है अब देख्या हम जो संचार की परिकिरया जो है जो जिससे संचार करते हैं उसे क्या ग्ते हैं एक प्रभाव देती है एक कॉमन टेस्ट इन रिसर्च डिमांड्स मच प्राइटी ओन यानिकी हिंदी में देखे तो अनुसंधान में एक काम प्रिक्षिन पर बहुत प्राध्मिक्ता की मांग की जाती है ठीक है जब हम रिसर्च डिमांड है ठीक है उसके ओपर एक कामन टेस्ट है वो क्या है रेलिबिल्टी इसलिबिल्टी अप्जेक्टिविटी ओप्जेक्टिविटी ओ अल अफ दीस ठीक है तो राइट आस रहें ऑप्शन नमबर दी ओल अफ दा अबव ठीक है एक शक्षर का डूम में आपको अपने विद्यारत्यों की मांग नहीं करनी चाहिए जो उनके विग्यास की चरण से परे है जो स्टोडिन नहीं कहेंगे जो उनके विभी काश alm में काम आशेर की चाहिए जो उसके गाम की होई ना ऑगर टीछर वही उनको करवाने लग्यारेज़ां तो इससे क्या होगा तो उसे तो उसे तो उसे उच्छ तानाव होगा और उसे घवराहट भी होगी तो फ्रेंड्स यहां पर होता है लेक्चर नमबर चार यहां कि मौक्टर नमबर चार होता है क्यों कि देखिए मैं वीडियो को जाया लंबा नहीं करूंगा इससे क्या होता है कि आपका जो एक्जाम आने वाला है ओपसे टाइम बहुत कम है इसलिए आपके करो कि इसको अच्छे से करिए जो मैत के कोशन है उसको आप अच्छे से सॉल्व किजिए स्क्रिंशोड लेकि क कर सकते हैं तो आपको कर सकते हैं अगर आपको परसेंटेज एवरेज रेशो कुछ भी चैप्टर मुश्किल लगता है तो आप मारे वीडियो के प्लेलिस में जाईए वहाँ पे हमने सारे चैप्टर करवा रखें अब वहां से मैथर्ड कॉपी करिए मैथर उठाईए तो को लगाएगे आपका ही हो जाएगा अगर आप सुआ जाते हो तो आप डीचर